हलो दोस्तों मैं इस रोज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं मेरे की चल में आज मैं आप सब के लिए लेकर रहे हूं यूपी भीहार फेमस आलू और बैगन की चुखा की रेस्पी आप इसे बैगन और आलू का भाता ही बोल सकते हैं खाने बहुत ही तेस्टी होत बैगन इस जो अपका सब लेवल है इसे मैंने धो लिया है और पूच लिया है सलसे पहले हम बैगन में थोड़ी थोड़ी दूरी पर कट लगाएंगे यह देखिए चार पाज कट लगा लेंगे थोट लगाने के बाद में डाल देंगे हम लसन की कलिया शाथ याट मैंने ल उससे में लसन को डाल देंगे बीच में ते देखिए मैं लसन को डाल दिया है उपर सीस में हलका सोईल लगा देंगा हम इससे क्या होगा कि बैगन बहुत जल्दी भून जाएगा और इसका जो तेश्ट है वह भी बढ़ जाएगा यहाँ मैंने बैगन में उपर थोड़ा स तेल लगा दिया है यहाँ मैंने दो टमाटर लिया है उसमें थोड़ा सा भी तेल लगा देंगे सबसे पर हम इस पर स्टेंट रखेंगे जो आपके पास सुभीदा है रख लीजिए इसमें बैगन रखेंगे और दो साइसे इसको हम पलटते हुए अच्छे से पकाएंगे यह देखिए बहुत तेशे से बैगन घून चुका है और टमाटर भी घून चुका है अब इसको हम अच्छे से ठंडा होने देंगे निकाल लेंगे बतन में यह देखिए यहाँ मैंने निकाल लिया है बैगन और टमाटर अच्छे से ठंडा हो चुका है आप इसे गलती से भी धोएना वह वरना हिसमें मोकी टेश्ट होता है श्याता है फनके बाद ऊपर की छिलका है अमैसे निकाल लेंगे यह देखियो इसी दर हम आपने बेगन को छील लेंगे तो आपने बेगन को छील लिया है अब टमाटर को भी हम अच्छे से छील लेंगे उपर को छीलका हो है निकाल लेंगे पान में डालकर बिल्कुल भी इसे ना धो है आप टमाटर को भी मैंने छील लिया है यह देखिए अब जो बेगन का नीचे का पाथ है उसको हम काटके निकाल लेंगे टमाटर और बेगन दोनों का लसन को एक बाद चेक कर लेंगे हम देखिए बहुत ही अच्छी लसन पक चुका है लसन को मैस कर लेंगे अब बेगन को हम चुटे टुगड़े में कट कर लेंगे अब उसको एक हम बाउल में लेंगे यहीं में डाल देंगे हम उबला हुआ आलू यहां में तिन आलू उबाल लिया है अभी ताजा आलू है अब फ्रीज में का आलू ना इस्तमाल करें उबाला हुआ अगर आप तुरंती आलू बाल के डालेंगे उसका जुट्टे इस्ते बहुत ही बढ़िया आता है अब आलू और बेगन को अच्छे से हम मेश करेंगे अलू अभी गरम है तीसले में हाथ उस नहीं कर रहे हुआ अब हाथों से भी मेश कर सकने है आपको उपर है यह देखि सब्सक्राइब हरी मेश अपने तीखे की साफस ले लीजिए बारी कटा हुआ हरा धनिया थोड़ा सा सर्चो का टेल डाल देंगे श्वाद के नसार नमक आप से हैं आधा निवू का रस भी डाल सकते हैं आपके उपर है मिला लेंगे यह देखिए बहुत ही बनिया और अधी मिला करता है नहीं इसमें मसाला है और इस रस पीको ज़रूर्व हूं करें आप सबीबी को भी यह बहूत ही पसंद आने वाला है यह देख सकते हैं जबी है लोग लिट्टी या चोखा के साथ खाते हैं बहुत ही अच्छा लगता है ताब फिर रिश्पी को ज़रूर ट्राइब करें अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें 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 के चैनल को सब्सक्राइब करने तो बिल्कूल न भूले ताथी में घंटी के बटन द सब्सक्राइब करने के लिए